नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों, रीट शिक्षक भर्ती 2024 को लेकर आप सबके लिए समय की बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। रीट शिक्षक भर्ती 2024 में दोस्तों कितने पदों पर भर्ती आएगी, पहले प्री होगा या मेंस होगा, काफ़ी सारे स्टूडेंट के सवाल हैं। कब तक रीट हो सकता है, पहले मेंस का एग्जाम होगा या प्री का एग्जाम होगा, इसके अलावा सिलेबस में क्या-क्या बदलाव होगा और क्या-क्या नए नियम इस बार आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों रीट में इस बार कुछ नए नियमों के साथ रीट का आयोजन होगा, मेंस में भी नियम बदलाव होंगे। दोस्तों पूरी जानकारी इस वीडियो में, वीडियो को आप पूरा जरूर देख लेना। साथ में अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। रीट की लेटेस्ट जानकारी आपको सबसे पहले चैनल के माध्यम से प्राप्त होगी। तो देखिए, सबसे पहले बात कर लेते हैं रीट शिक्षक भर्ती में बदलाव को लेकर। उससे पहले रीट के आयोजन को लेकर बात कर लेते हैं। रीट का आयोजन अगले साल लगभग जुलाई अगस्त में होने की पूरी पूरी संभावना बन रही है, यानी कि 2024 में जुलाई अगस्त में रीट हो सकती है। उसके अलावा दोस्तों तीस हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती का विज्ञापन भी जारी होगा। अभी भी साठ हज़ार से ज़्यादा थर्ड ग्रेड के एल वन एल टू के पद खाली हैं, इकतीस इकतीस हज़ार के आसपास पद हैं दोस्तों खाली रिक्त चल रहे हैं। हालाँकि जो आंकड़े हैं वो तैंतीस जिलों के हैं। अगर आप बीस जिलों के नए पदों को भी सृजित किए जाते हैं तो पद और ज़्यादा हो जाएंगे, क्योंकि प्राइमरी स्कूल सभी जिलों में खोले जाना अनिवार्य रहता है। तो अपनी तैयारी आप करते रहें। जो भी छात्र बी एस टी सी कर रहे हैं, बी एड कर रहे हैं, फर्स्ट ईयर है, सेकंड ईयर है, वो अपनी तैयारी करते रहें। जो फर्स्ट ईयर वाले छात्र हैं वो प्री की तैयारी करें, मेंस और जो फाइनल ईयर वाले छात्र हैं वो मेंस और प्री, अगर आपका प्री पास नहीं है तो प्री मेंस दोनों की तैयारी करें। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि नोटिफिकेशन के अलावा क्या-क्या बदलाव होंगे रीट में। रीट परे चाहो तो तीन लाख बेरोजगारों को मिले राहत। देखिए रीट में अगर बात कर लेते हैं सबसे पहले, एक तो आपका रीट का एग्जाम होता है जिसे आप प्री एग्जाम भी बोल सकते हो। दूसरा मेंस एग्जाम होता है जो आपका राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा कराया जाता है। अब बदलाव क्या-क्या होंगे, चलिए बदलाव को लेकर बात कर लेते हैं। चेंजेस क्या होंगे रीट में। प्री जो पेपर है उसमें देखिए पहला बदलाव रहेगा वो है सिलेबस को लेकर। राजस्थान की नई जीके आएगी तो सिलेबस में बदलाव होगा। दूसरा बदलाव किया गया है कि बयासी अंक पर आपको दोस्तों पास माना जाएगा, पहले तिरासी अंक पर पास माना जाता था। तो और तीसरा बदलाव है कि रीट के जो सर्टिफिकेट हैं वो लाइफ टाइम के लिए वैलिड है, यानी कि एक बार रीट अगर पास हो जाता है तो आपको बार बार रीट नहीं देना पड़ेगा। पहले ऐसा नहीं होता था, पहले समय सीमा होती थी सात वर्ष तीन वर्ष, उसके बाद रीट के प्रमाण पत्र रद्द हो चुके थे। यहाँ दे सकते हैं समय सीमा की बाध्यता के कारण नौ लाख विद्यार्थियों के प्रमाण पत्र रद्द भी हो चुके हैं। तो ये है रीट के प्री पेपर में बदलाव। अब मेंस में बदलाव को लेकर बात कर लेते हैं तो इसमें भी पहला बड़ा बदलाव रहेगा सिलेबस को लेकर, क्योंकि मेंस में सबसे ज़्यादा राजस्थान जीके है, एक सौ अस्सी नंबर की राजस्थान जीके है। अगर आप की दोस्तों पर्यावरण अध्ययन को भी जोड़ देते हो दो सौ नंबर की है, तो आप सिलेबस आपको नया पढ़ना पड़ेगा, सिलेबस में बदलाव होगा, ये आपको पता ही है, नए जिले बने हैं। दूसरा बड़ा बदलाव रहेगा पांचवा विकल्प को लेकर। जिस प्रकार से आरपीएससी ने बदलाव किया है उसी प्रकार से पांचवा विकल्प भी आएगा ओएमआर सीट में, यानी कि अगर आप किसी प्रश्न को नहीं करना चाहते हैं, छोड़ना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको पांचवा विकल्प भरना होगा। अगर नहीं भरते हैं तो दोस्तों आपका रिजल्ट रोक दिया जाएगा।
तीसरा बड़ा बदलाव रहेगा वो है आपका इसमें सिलेबस हो गया एक तो आपका, एक पांचवा विकल्प, एक दोस्तों इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क भी। जी हाँ दोस्तों, मिनिमम 40 या 36 परसेंट का नियम लागू किया जाएगा, यानी कि इससे ऊपर ही नंबर आपके लाने होंगे, क्योंकि इस बार जो रीट का रिजल्ट आया है दोस्तों मेंस का, उसमें काफ़ी सारे कैटेगरी में तो बहुत ही कम नंबर वाले छात्रों को भी टीचर बना दिए गए, इसलिए इसमें मिनिमम 40 परसेंट का नियम भी लागू होगा। तो ये बड़े बदलाव हैं, छः बड़े बदलाव रहेंगे दोस्तों। प्री में नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, मेंस में तो नेगेटिव होती है, आपको पता होगा एक बटा तीन की। तो ये है बदलाव। और रीट का दोस्तों आयोजन है वो अब आपका बोर्ड के द्वारा करवाया जाएगा। Ajmer board REET pre exam होगा, जो अपडेट के अनुसार जनवरी फरवरी में भी एक नोटिफिकेशन आ सकता है, तो अप्रैल मई में भी एग्जाम हो सकती है दोस्तों। उसके बाद मेंस होगा, वो बात की बात है, लेकिन पहले प्री होगा। तैयारी आप करते रहें। रीट से संबंधित जानकारी चैनल पर बिल्कुल सटीक मिलती है, तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। जय हिंद, वंदे मातरम।